जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे kangna ranut को लेकर। जी हाँ दोस्तों, kangna रानौत को लेकर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर कई जगहों पर जो एक हैशटैग जारी हुआ और उसके बाद जी हाँ दोस्तों, तू जो शब्द है इसको लेकर उनके खिलाफ जो है अपमान का जो है केस दर्ज हुआ है विक्रोली थाना में यानी मुंबई में, जो उन्होंने यूज़ किया था श्री udhav thacrey के लिए। जी हाँ दोस्तों, udhav thacrey महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं और श्री udhav thacrey को टॉप टेन मुख्यमंत्रियों की लिस्ट में भी शामिल किया गया था, जबकि श्री udhav thacrey पहली बार मुख्यमंत्री बन रहे और उन्हें इस जी हाँ टॉप टेन की जो है में स्थान मिला। इन तमाम चीज़ों को लेकर कई बार उनकी तारीफ हो चुकी है और वाकई वो तारीफ के काबिल हैं क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया महाराष्ट्र में। अब हम बात करते हैं सेकंड पार्ट यानी kangna ranut को लेकर। kangna ranut एक मात्र अभिनेत्री हैं जो अपने बलबूते पे बॉलीवुड में जो है अपने पांव को जमा चुकी हैं। और बात करें उनके बेधड़क बयानों की, जी हाँ वाकई में वो रानी की लक्ष्मी, जिसे हम कहते हैं ना रानी लक्ष्मीबाई, तो वाकई में वो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जैसी हैं और उन्होंने वो किरदार भी निभाया था और ये उनके ऊपर सूट भी करता है। वो एकमात्र पहली अभिनेत्री हैं जिन्होंने बॉलीवुड से निकलकर सामने आए और उन्होंने बताया कि किस प्रकार बॉलीवुड में माफियाओं का राज चलता है जिसे पूरी तरह से कंट्रोल किया जाता है, किसे फिल्में देनी है किसे फिल्में नहीं देनी है। दूसरा सबसे बड़ा उनका अहम मुद्दा था nepotizm को लेके, जो अपने आप में काबिल तारीफ था क्योंकि kangna ranut ने यह मुद्दा निकालकर देश के सामने रखा कि किस प्रकार बॉलीवुड में nepotizm का बोलबाला है, चाहे वो kangna ranut ने, चाहे वो करण जौहर हो, चाहे सलमान खान हो, संजय दत्त हो, तमाम लोगों के खिलाफ बयान दिया और जिसमें उन्होंने साफ साफ बताया किस प्रकार बॉलीवुड में nepotizm की वजह से ये लोग कलाकार को जो है नीचे दबाते हैं, यानी कि जो बाहर से कलाकार आते हैं उन्हें नीचे दबाया जाता है और सिर्फ और सिर्फ फैमिलियर यानी कि चाचा भतीजावाद जो है चलाया जाता है, सिर्फ बच्चों के बच्चों को, बच्चों के बच्चों को जो है सामने से बॉलीवुड में बुलाया जाता है। इन तमाम चीज़ों की वजह से kangna ranut की कई बार जी हाँ दोस्तों सुर्खियों में रही और वाकई में उन्होंने अच्छा काम किया। उसके बाद बड़ा बयान दिया उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को लेके। सुशांत सिंह राजपूत की वजह से जी हाँ दोस्तों भर में एक माहौल बना और सबसे पहली अभिनेत्री हैं kangna ranut जिन्होंने ये मामला उठाया कि सीबीआई की जांच होनी चाहिए क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत एक आउटसाइडर था, यानी कि वो बाहर से आए हुए थे, जिसकी वजह से kangna ranut को लग रहा था कि बॉलीवुड उन्हें जो है एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। इन तमाम चीजों की वजह से, nepotizm की वजह से उन्हें सात फिल्मों से बाहर किया गया। इन तमाम चीजों का प्रेशर उनके माइंड पे था और इसी वजह से पूरे देश में क्रांति की लहर दौड़ पड़ी। और सुशांत सिंह को लेके जी हाँ दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार सीबीआई के हाथों में ये केस पहुंच चुका। इन तमाम चीजों के बीच जी हाँ दोस्तों एक बहुत बड़ा चीज ये हुआ कि sanjay raut यानी शिवसेना के सांसद और kangna ranut के बीच ट्विटर पे एक जंग छिड़ी, जिसके बाद जी हाँ दोस्तों बात विवाद बढ़ा और इसी विवाद में जी हाँ बीएमसी ने अपनी कार्रवाई की और जिसमें उन्होंने kangna ranut के ऑफिस को जी हाँ दोस्तों तोड़ा। लेकिन आप अगर वीडियो देखे होंगे जी हाँ दोस्तों तो आपने इसमें देखा होगा कि kangna ranut का वाकई जो है उनका जो बरामदा था, जो बाहर का हिस्सा निकला होता है, उसे तोड़ा गया था।
अब इसको लेके पूरे देश में और सोशल मीडिया पे, गोदी मीडिया के कई जगहों पे, जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि देश में कोरोना वायरस की रफ्तार पैंतीस, पैंतालीस लाख के पार पहुंच चुकी है, जीडीपी माइनस ट्वेंटी थ्री परसेंट गिर चुका है, देश की हालात बद से बदतर होती जा रही है। उसके बावजूद गोदी मीडिया को, को ज्यादा फुटेज ना देते हुए अब kangna ranut पे आ गए हैं। बात करें kangna ranut की, सभी चीजों को हम अच्छे मानते हैं, सही बात है, जी हाँ, उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे मुद्दे उठाए और वाकई में वो देश की बेटी है और हमें गर्व है ऐसे लोग पर, हमारे भारतीय होने पर कि ऐसे लोग सामने निकल कर आते हैं। लेकिन कुछ मामलों में जी हाँ दोस्तों, हम साफ साफ जो है इनकार करते हैं। जैसे उन्होंने श्री udhav thacrey के खिलाफ जो शब्द इस्तेमाल किया वो अपने आप में एक निंदनीय है, क्योंकि किसी भी तरह से आप पॉलिटिक्स से जुड़ी नहीं हुई हैं, यानी कि पॉलिटिक्स में पॉलिटिक्स वाले जब एक दूसरे को कुछ बोलते हैं तो वो चल जाता है, लेकिन आप एक कलाकार हैं और आपको ऐसा जो है बयान नहीं देना चाहिए था इन तमाम चीजों को लेके। जी हाँ, कई बार जो है उनकी सोशल मीडिया पे जो है निंदा भी की गई कि आपको सारे बयान आपके सही हैं, लेकिन आप श्री udhav thacrey को तू तड़ाक से बात नहीं कर सकती क्योंकि वो एक राष्ट्र के चीफ है। जी हाँ दोस्तों, एक महाराष्ट्र सबसे कहते हैं ना महान राष्ट्र जिसे कहते हैं वो है महाराष्ट्र, जय महाराष्ट्र। और उस राष्ट्र की जो है आपके मुख्यमंत्री हैं, जहां पे आपको कर्म भूमि है, जहां से आप स्टार बनी हैं। और ये मामला जो है वाकई में काफी ज्यादा निंदनीय था। फिलहाल अब बॉलीवुड में जी हाँ दोस्तों दो गुटों में बढ़ चुके हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो गोदी मीडिया को सपोर्ट करते हैं, जो लगातार कंगना के रनौत में आके बयान जी हाँ वो वाकई में देना चाहिए क्योंकि वाकई में kangna ranut ने एक अच्छा काम किया, लेकिन कुछ चीजों पे आपको साफ साफ स्टैंड लेना चाहिए। क्या वाकई में देश का कोई ऐसा नागरिक उठ के अपने प्राइम मिनिस्टर या अपने चीफ मिनिस्टर को इस तरह का अपशब्द बोल सके, क्योंकि भाषा की मर्यादा होती है, भाषा में रह के बात करनी चाहिए, यही हमारा संविधान हमें सिखाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद की जा रही है कि बॉलीवुड में से जी हाँ दोस्तों kangna ranut अब BJP में शामिल हो सकती हैं, क्योंकि अभी अभी जस्ट उनका नया ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि सोनिया गांधी को टैग करते हुए कि आपको खामोश क्यों है, आप एक महिला के ऊपर इतना अत्याचार हुआ। तो ये बात कहीं ना कहीं अभी पॉलिटिक्स की वे में जा रही है kangna ranut जी, क्योंकि बात जहां तक थी शिवसेना के साथ थी, फिर बीएमसी के साथ थी, अब ये आप कांग्रेस की चीफ जो है उनके पास यानी सोनिया गांधी को भी।